औपनिवेशिक शासन और उसमें देहातों की स्थिति। इस पर चर्चा करते हुए अब हम चलते हैं उस काल के उस व्यक्ति के बारे में जानने के लिए जिसके विवरण, खासकर देहातों के विवरण, अंदरूनी विवरण काफ़ी प्रकाश डालते हैं तत्कालीन समाज पर, तत्कालीन गाँव की स्थिति पर। और उस व्यक्ति का नाम है फ्रांसिस बुकानन। इसका नाम पहले भी मैंने लिया है दो तीन बार। अब थोड़ा सा इसके बारे में ज़रा जानें कि फ्रांसिस बुकानन कौन थे, उनका क्या क्वालिफिकेशन था, क्या योग्यता थी और इनकी पुस्तक इतनी अहम क्यों है। बुकानन जो है वो इनका जो भारतीय विवरण है, ये इसमें कोई दो मत नहीं कि सबसे महत्वपूर्ण है। सत्रह सौ तिरानबे चौरानबे से लेकर 1815 तक का काल, यानी लॉर्ड कॉर्नवालिस की शुरुआत से लेकर 1815 तक का काल, इसका विवरण देहातों का, गाँव का, ग्रामीण व्यवस्था का काफ़ी विस्तार से हमें इनकी यात्रा वृत्तांतों में मिलता है। ये जो काल जो दिया हुआ है, ये काल उतना महत्वपूर्ण नहीं जितना कि उसके द्वारा दी गई, वर्णित की गई घटनाएँ, जातियों के बारे में उसके विचार, समाज के बारे में उसके विचार और उसके अलावा रहन सहन, शासन पद्धति, जो अन्य कुछ व्यवस्थाएँ थीं, इन व्यवस्थाओं को लेकर इसने जो टिप्पणी की है वह निश्चित रूप से निस्संदेह अत्यधिक महत्वपूर्ण है। ये कोई बुकानन जो है, ये हमें जानना होगा कि ये ना तो कोई इतिहासकार था और ना कोई सर्वे अधिकारी था, यानी इसका उस चीज़ से कुछ लेना देना नहीं था जिस चीज़ के कारण आज हम उसे ज़्यादा जानते हैं। हम उसको मूल रूप से जानते हैं तत्कालीन ग्रामीण परिवेश को, ग्रामीण व्यवस्था को, शासन व्यवस्था को देखना और उस पर अपनी टिप्पणियां लिखना। लेकिन इनमें से दोनों ही कार्य उसके अपने कार्य के दायरे में नहीं थे। वो मूल रूप से एक चिकित्सक था। वह न इतिहासकार न सर्वे अधिकारी, बल्कि एक एक तरह से एक चिकित्सक था और कुछ समय तक लॉर्ड वेलेस्ली का भी शल्य चिकित्सक रहा। लॉर्ड वेलेस्ली जो गवर्नर जनरल होकर भारत आए थे और इतिहास में उनका काफ़ी नाम है, भारतीय इतिहास में, ऐसे गवर्नर जनरल का वह शल्य चिकित्सक रहा है। कलकत्ता में चिड़ियाघर की स्थापना करने का भी श्रेय उसको जाता है। यह भी उसके दायरे में कहीं नहीं था, लेकिन उसके अपने शौक थे, उसकी अपनी कुछ खास आदतें थीं जिसके लिए वह जाना जाता था और जिसके कारण उसको तत्कालीन ब्रिटिश शासन के अधिकारियों ने उसका समय-समय पर उपयोग किया और उस उपयोग की ही परिणति इस तरह के उसके ऑब्जर्वेशन के रूप में निकली। ये जो चिड़ियाघर का जो मैं जिक्र कर रहा हूँ, शल्य चिकित्सक होने के अलावा ये वही कलकत्ता का अलीपुर चिड़ियाघर है जो बहुत प्रसिद्ध है और उसको स्थापित करने में इसने बहुत बड़ा योगदान दिया। कुछ समय तक तो वह वानस्पतिक उद्यान का प्रभारी भी रहा, यानी वनस्पति शास्त्र, वनस्पति, विभिन्न तरह के जो पौधे फल फूल हैं इसके बारे में भी जानकारी रखता था और अच्छी और सही जानकारी रखता था। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं कि बुकानन एक ऐसा व्यक्ति था जिसमें जिसके विद्वत्ता के विभिन्न आयाम थे। वह बहुत सी चीज़ों में पारंगत था। उद्यान प्रभारी होने के साथ ही साथ बंगाल सरकार के अनुरोध पर, तत्कालीन बंगाल सरकार के अनुरोध पर उसने कंपनी का जो अधिकार क्षेत्र है, यानी कंपनी की जो भूमि है बंगाल में और उसके आसपास, वो भूमि की सीमा निर्धारण करना, उस भूमि का विशद सर्वेक्षण करना, यह कार्य फ्रांसिस बुकानन को दिया गया और उसने इस कार्य को बखूबी किया। दुर्भाग्य से 1815 में उसकी तबीयत खराब होने लगी और इस तबीयत खराब होने के कारण इंग्लैंड जाने के लिए, वापस जाने के लिए वो विवश हुआ। वहाँ कुछ समय पश्चात उसकी माँ का स्वर्गवास हो गया और परिणाम स्वरूप माँ की जो संपत्ति थी उसका उत्तराधिकार बना, तो उसका उत्तराधिकारी बना और वह सब संपत्ति उसे मिली। उसी के साथ उसकी जो अपनी वंशज पैतृक जो टाइटल थी, पैतृक जो उसका वंश का जो नाम था हैमिल्टन, वह भी उसने ग्रहण किया और इस प्रकार अपने अंतिम वर्षों में वह फ्रांसिस बुकानन हैमिल्टन के नाम से जाना जाने लगा। तो ये तो बात हुई बुकानन के जीवनी की। संक्षिप्त में उसका जीवन सत्रह सौ तिरानवे से 1815 तक कैसा था, क्या-क्या उसके आयाम थे और क्या-क्या उसके अपने, आ, अपने रुचि की चीज़ें थीं। अब हम करते हैं कि उसने आखिर लिखा क्या। मूल रूप से बुकानन के जो ऑब्जर्वेशंस हैं वे ऑब्जर्वेशन मूल रूप से पहाड़िया, संथाल और कृषि विस्तार पर हैं।
मैं प्रारंभ से जब पहाड़िया का ज़िक्र किया था, राजमहल की पहाड़िया प्रजाति का और ऐसे ही संथालों का तो बुकानन का नाम बार बार लिया है। और अभी जैसा मैंने अंत में बताया कि बंगाल की सरकार ने अपने राजस्व वृद्धि के उद्देश्य से कृषि भूमि का सर्वे करवाने का जो निर्णय लिया था, उसकी काफ़ी अहम ज़िम्मेदारी उसने बुकानन को दी थी। इस कारण बुकानन का संदर्भ, बुकानन का ज़िक्र संथाल, पहाड़िया और साथ ही कृषि विस्तार के मामले में भी बार बार आता है। अपनी ये जो शक्ति सुदृढ़ करने के लिए, अपनी ताकत, अपना वर्चस्व बढ़ाने के लिए अंग्रेज़ों ने ये बहुत उनके लिए अपने लिए ज़रूरी था कि वे अपना राजस्व बढ़ाएँ। साथ ही व्यापार जो उनका व्यवसाय था उसका विकास करने के लिए भी इस मूल उद्देश्य से प्राकृतिक संसाधनों को कैसे और बढ़ाया जाए, प्राकृतिक संसाधनों की खोज और कैसे हो, इस उद्देश्य से भी उसने बार बार इस पे अपना कार्य किया और समय समय पर उसने सरकार को इस प्राकृतिक संसाधनों की जानकारी दी। कंपनी का जो मुख्य उद्देश्य था कि प्राकृतिक संसाधनों की खोज करना, जिन पर वे ऐसा अधिकार पा सकें कि अपनी इच्छानुसार उसका दोहन कर सकें, ऐसा प्रयास उनके द्वारा होता था। और इसी परिप्रेक्ष्य में, इसी उद्देश्य से, इसी बैकग्राउंड को लेकर बुकानन को कार्य दिए गए, जिम्मा दिया गया, जिसने उसे बखूबी निभाया और आ, उसके साथ ही साथ विस्तृत रूप से सर्वेक्षण करवाया। यही सर्वेक्षण का परिणाम था कि बंगाल की भूमि व्यवस्था, चाहे वो स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था हो, चाहे उसके बाद रैयतवारी व्यवस्था हो, इन सब व्यवस्थाओं के पीछे कहीं न कहीं बुकानन का कृषि विस्तार का सर्वे एक बहुत महत्वपूर्ण कार्य करता है। जो अंग्रेज़ ईस्ट इंडिया कंपनी की यदि हम बात करें तो जैसा मैंने कहा कि वे लोग तो अपनी शक्ति बढ़ाना चाहते थे और उसके साथ ही साथ अपना जो आय था, चाहे वो राजस्व से हो, चाहे वो व्यापार से हो, उसको बढ़ाना चाहते थे और साथ ही साथ ये स्वतंत्रता चाहते थे कि ये जो प्राकृतिक संसाधन जो उनको मिलेंगे उसका वे अपनी इच्छानुसार दोहन कर सकें। तो इसी के कारण उन्होंने खोज यात्राओं को प्रोत्साहित किया। अधिकारियों को या अंग्रेज़ अंग, ऐसे अंग्रेज़ों को जो इच्छुक थे उन्हें यात्राओं में यहाँ वहाँ भेजा। उसके साथ ही वनस्पति वैज्ञानिकों को भी प्रोत्साहित किया भूवैज्ञानिकों को भी प्रोत्साहित किया और उसके अलावा साथ ही साथ चिकित्सकों को भी इस कार्य में लगाया। कुल मिला के मकसद यही था कि जल्दी से जल्दी, ज़्यादा से ज़्यादा अपने अंदर आने वाले भूक्षेत्र के बारे में सर्वाधिक जानकारी एकत्रित की जा सके स्वलाभ के लिए। तो इन जानकारियों को एकत्रित करने के लिए ही फ्रांसिस बुकानिन का भी चयन हुआ था। यानी हम ये स्पष्ट करना चाह रहे हैं कि आखिर बुकानिन आया कहाँ से? एक चिकित्सक होते हुए कैसे वो इस दिशा में चला गया? अंग्रेज़ शासन की ईस्ट इंडिया कंपनी की पैनी नज़र पड़ी अपने उन अधिकारियों पे जो सक्षम थे इस कार्य के लिए और उनमें उन्होंने बुकानन को भी पाया जो लॉर्ड वेलेस्ली का स्वयं का चिकित्सक था, शल्य चिकित्सक था। और इस दृष्टि से उसके कार्य करने की शैली को देखकर ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारियों ने उसे जिम्मा दिया कि वह भी इन प्राकृतिक संसाधनों की खोज आदि में कुछ योगदान करे। असाधारण प्रेक्षण क्षमता थी उसकी। प्रेक्षण क्षमता यानी ऑब्जर्वेशन, किसी चीज़ को देखना, परखना और उसकी महत्ता को समझना, यह उसमें असाधारण थी। और इसी शक्ति के कारण वह जहाँ भी गया, वहाँ उसने पत्थर, बहुमूल्य पत्थर, चट्टाने, भूपरत और इन सब का बहुत गहन अध्ययन किया, भूस्तर, इन सब का गहन अध्ययन किया। और इस अध्ययन के निष्कर्ष जो निकले उसका ईस्ट इंडिया कंपनी ने बखूबी फ़ायदा उठाया। यात्रा के दौरान उसे जहाँ भी पत्थर मिलते थे, जहाँ भी वह भूमि स्तर का अध्ययन करता था, तो वो खनिजों का भी पता लगाने का प्रयास करता था। और जिस क्षेत्र में वो था, बंगाल का क्षेत्र, उस क्षेत्र में खनिज भंडार अपरंपार थे और इसलिए समय समय पर उसके द्वारा दी गई जानकारी अंग्रेज़ों के बहुत काम आई। इसके साथ ही खनिजों का पता लगाना और उसके साथ ये भी प्रयास करना जानने का कि इन खनिजों का वाणिज्यिकीय उपयोग क्या है, इनका, इन खनिजों का वाणिज्यिकीय उपयोग क्या होगा, किस हद तक यह ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए फ़ायदेमंद होगा, कौन-कौन से खनिज फ़ायदेमंद होंगे, ये सब नफ़ा नुकसान लाभ हानि देखने का कार्य भी बुकानन ने बखूबी किया। अंग्रेज जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसने लौह अयस्क, ग्रेनाइट, अभ्रक, सॉल्ट पीटर, इनसे संबंधित खोजें काफ़ी की और काफ़ी उसमें उसने ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारियों ने प्रयास किया इन चीज़ों का पता लगाने का और ये मिला भी। उसके द्वारा नमक निर्माण का कार्य, कच्चे लोहे से कच्चे लोहे को निकालने की स्थानीय विधि का पता लगाना, ये भी बुकानन ने बहुत बखूबी अपनी पुस्तक में लिखा है। और स्थानीय पद्धति का उसने लिखा है, बड़ा सावधानी पूर्वक उसने उसकी निरीक्षण किया है और इस विवरण को स्थानीय तरीके से कच्चा लोहा निकालना या नमक तैयार करना, इस विवरण को उसने काफ़ी विस्तार से लिखा है, जो बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है ईस्ट इंडिया कंपनी के आय की दृष्टि से तत्कालीन उस काल में। हमें ये मालूम होना चाहिए कि जो बुकानन है, बुकानन की एक बहुत बड़ी विशेषता थी कि वो किसी भूदृश्य का मात्र वर्णन ही नहीं करता था कि उसने चित्र बना लिया और वो बस दृश्य दिखा रहा है अपने चित्रों के माध्यम से। वो एक कदम जाकर उन चित्रों के माध्यम से कुछ सुझाव भी सामने रखता था। ये बुकानन की चित्रकला की एक बहुत बड़ी विशेषता थी। और उस सुझाव का मकसद क्या होता था कि उसमें परिवर्तन कैसे किए जाएं, किस प्रकार और अधिक उपजाऊ बनाया जाए, आदि आदि। ऐसा सुझाव देते हुए उसने अपनी चित्रकला का उपयोग किया, चित्रकला के हुनर का उपयोग किया। उदाहरण के लिए राजमहल की निचली पहाड़ियों में एक गांव से गुजरते हुए उसने लिखा था, इस प्रदेश का दृश्य बहुत ही बढ़िया है। यहाँ की खेती विशेष रूप से घुमावदार सकरी घाटियों में धान की फसल, बिखरे हुए पेड़ों के साथ साफ की गई जमीन और चट्टानें, पहाड़ियां सभी अपने आप में पूर्ण है। कमी है तो बस इस क्षेत्र में कुछ प्रगति की, है ना। देखिए कैसे वो सुझाव भी दे रहा है कि कमी है तो बस इस क्षेत्र में कुछ प्रगति की और विस्तृत एवं उन्नत खेती की, जिनके लिए यह प्रदेश अत्यंत संवेदनशील है। यानी वो अपनी बात भी रख पा रहा है चित्रकला के माध्यम से कि यहाँ पे कुछ विकास किया जाए कृषि के क्षेत्र में विशेषकर। आगे वो लिखता है कि यहाँ लकड़ी के स्थान पर रबर और लाख के बड़े बड़े बगान लगाए जा सकते हैं। बाकी जंगल को भी साफ़ किया जा सकता है और जो भाग इस प्रयोजन के लिए उपयुक्त ना हो, वहाँ पनई ताड़ और महुआ के पेड़ लगा दिए जाएँ। तो इस प्रकार बुकानन अपने चित्रों के माध्यम से सुझाव भी दे रहा है, विकास का मार्ग भी बता रहा है और निश्चित रूप से सुझाव उसके अच्छे थे। बुकानन के विवरण का अध्ययन करते समय हमें कुछ बातें ख्याल रखनी पड़ेंगी। उसने जो बातें लिखी हैं, जो भी बिंदु लिखे हैं, इसमें कोई दो मत नहीं कि इससे स्पष्ट होता है कि वह ऑब्जर्वेशन बहुत बारीकी से करता था, बहुत गहन अध्ययन करता था और तब जाके वो किसी निष्कर्ष पे पहुँचता था और उसके अधिकतर निष्कर्ष सही साबित हुए। इसमें कोई दो मत नहीं। लेकिन इसके अध्ययन को, इसके विवरण को यदि हम उसकी बात करें तो हमें याद रखना होगा कि उसकी सूक्ष्म दृष्टि और उसकी जो प्राथमिकताएँ थीं, चाहे वो ईस्ट इंडिया कंपनी की प्राथमिकताओं की बात करें या बुकानन की, वो अंग्रेज़ों के पहलू से थी, वो स्थानीय निवासियों के हित की, अहित की चिंता नहीं करता था। अंग्रेज़ों की दृष्टि से वह क्या फ़ायदेमंद है, क्या नफ़ा नुकसान है, यह देखकर उस पर वह अपनी टिप्पणी करता था और अंग्रेज़ों के फ़ायदे को ही ध्यान में रखते हुए उसने सारे कार्य किए हैं। तो इसका अर्थ यह हुआ कि स्थानीय निवासियों के जो प्राथमिकताएँ थीं या जो दृष्टिकोण था, उससे बुकानन का दृष्टिकोण निश्चित रूप से भिन्न रहा होगा। तो ये जो भिन्नता है, इसको थोड़ा सा हमें समझना होगा, हमें थोड़ा केयरफुल रहना होगा। एक उदाहरण दे दें। बुकानन जो वनवासी जीवन शैली थी, जिस क्षेत्र का उसने सर्वे किया है, मूल रूप से संथाल क्षेत्र का, मूल रूप से राजमहल क्षेत्र का, ये राजमहल और संथाल क्षेत्रों का जो एरिया है, वहाँ पर अधिकतर जंगलवासी थे। तो ये वनवासी जीवन शैली का बुकानन बड़ा कठोर आलोचक था, ये उसकी लेखनी से बड़ा स्पष्ट है। लेकिन संथाल के लोग और राजमहल के पहाड़िया लोग, ये लोग की जीवन शैली का आधार ही जंगल जीवन था। तो ये जो भिन्नता है, इसमें ऐसा दिखता है कि बुकानन कंपनी के दृष्टिकोण का सपोर्टर था, उसका पक्ष लेता था और वनवासी जीवन शैली का बड़ा कठिन आलोचक। उसका ये कहना था बार बार कि जंगलों को काटकर, चरागाह को हटाकर कृषि क्षेत्र का विस्तार किया जाए, क्योंकि यही विस्तार उन्हें ज़्यादा उत्पादन देगा और ज़्यादा उत्पादन के अलावा, ज़्यादा खाद्यान्न के अलावा उनका राजस्व भी बढ़ाएगा, ऐसा उसका बार बार कहना होता था। उसका ये कहना होता था कि वन क्षेत्र को हटाओ, वन क्षेत्र की सीमाएँ, उसका क्षेत्रफल कम करो और कृषि क्षेत्र की सीमाओं को बढ़ाओ उसके बदले में। याद रहे कि बुकानन की जितनी यात्राएँ थीं, वे केवल भूदृश्यों या प्यार या उसके अज्ञात की खोज ऐसा नहीं था। मतलब बुकानन ने इसलिए यात्राएँ नहीं की कि वो शौकिया जो प्राकृतिक दृश्य है उसका आनंद लेना चाहता था और उसका विवरण लिखता था, या इसलिए भी नहीं है कि उसे ज्ञात से अज्ञात की ओर, जिसको हम कहते हैं जाने का शौक था, नई नई चीज़ों को देखने का, ऐसा भी नहीं। उसके पीछे अर्थात निष्कर्ष ये है, उसके पीछे मूल उद्देश्य था कंपनी का हित, और कंपनी का हित यानी ज़्यादा से ज़्यादा राजस्व का इंतज़ाम, ज़्यादा से ज़्यादा आय का इंतज़ाम, और उस आय में बुकानन के द्वारा किए गए कार्य एक बहुत अहम भूमिका निभाते हैं। इसलिए हमें बुकानन के जो वर्णन है, उसके द्वारा जो विवरण दिए गए हैं, इन विवरणों को थोड़ा सा संभल के देखना होगा। वो हमेशा एक बड़े विशाल दल के साथ निकलता था, यानी और उस विशाल दल में नक्शा बनाने वाले, जिसे हम नक्शा नवीस कह सकते हैं, सर्वे करने वाले, सर्वेयर, और साथ ही साथ अन्य लोग हुआ करते थे। तो ये इन लोगों के साथ जब वो विशाल दल के साथ निकलता था और उसमें ये लोग रहते थे, तो इसका उद्देश्य क्या होगा? निश्चित रूप से आमोद प्रमोद और आनंद नहीं, तो इसका उद्देश्य रहा होगा ज़्यादा से ज़्यादा कृषि भूमि के विस्तारण में अपनी भूमिका निभाना, ईस्ट इंडिया कंपनी के आय में अपनी भूमिका निभाना आदि आदि। ये जो विशाल दल थे, इसमें लंबी यात्राओं को करने के लिए पालकियां भी हुआ करती थीं, पालकियों को ढोने के लिए कुली भी होते थे। यानी पूरे साजो सामान के साथ बुकानन और उसका दल अपने उद्देश्य में निकलता था। क्या खोजना, क्या देखना, और तो और क्या लिखना, किन चीज़ों को नोटिफाई करना, ये सब पूर्व निर्धारित और पूर्व निर्देशित होता था। यानी इससे इसके जो निर्देश होते थे बड़े स्पष्ट दिए जाते थे इन लोगों को कि उन्हें क्या देखना है, क्या ऑब्जर्व करना है, किस चीज़ का अध्ययन करना है, क्या खोजना है, और उसके बाद उस पर अपना क्या निष्कर्ष लिखना है, ये सब बड़ा स्पष्ट था। इसीलिए किसी भी गांव में पहुंचने पर एक ऐसा सरकारी एजेंट का नज़रिया इनका हो जाता था जिससे गांव वाले एक तरीके से थोड़ा सा दूर रहते थे, क्योंकि गांव वालों को मालूम हो जाता था कि ये लोग किसी खास मकसद से आए हैं, किसी चीज़ की खोज में निकले हैं, और वो क्या चीज़ होगी, ज़मीन का विस्तार कैसे किया जा सकता है, वन भूमि को कैसे कम करके कृषि भूमि के रूप में बदला जा सकता है, उसके अलावा यहाँ कोई खनिज खदान आदि की गुंजाइश है क्या, किस तरह के पत्थर यहाँ पाए जाते हैं, किस तरह की चट्टानें हैं। तो गांव वालों का नज़रिया बुकानन और उसके दल के प्रति थोड़ा सा अलग होता था। वे लोग बुकानन और उसके दल को एक सरकारी एजेंट के रूप में देखते थे, ना कि पर्यवेक्षक के रूप में। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं स्पष्ट रूप से कि बुकानन की जो लेखनी है उसे हमें थोड़ा सा संभल के देखना होगा, उसका उपयोग अपने इतिहास को बनाने के लिए थोड़ा सा संभल के करना होगा।